हेलो फ्रेंड्स, आज है फिफ्थ December. आज अब से मैं मेरी Terrace garden शेयर करने वाली हूँ, फिर से अपडेट दूँगी क्या हाल है। तो ये है ब्लैक बकरा रोज़, बहुत ही प्यारे कलर के है और थोड़ा ब्लैकिश टाइप है, तो इसीलिए शायद नाम है ब्लैक बकरा। और यहाँ पे और एक वैरायटी है, लेकिन इस वैरायटी के नाम मैं नहीं जानती हूँ। हर एक प्लांट की अलग-अलग जो प्लांट होते हैं ना, मतलब वैरायटी, सभी के अलग-अलग नाम होता है, सभी तो नाम पता नहीं होता है। ये देखिए, ये और एक कलर के हैं। तो बारह गुलाब के प्लांट मेरे पास है और बारह ही अलग-अलग वैरायटी के हैं। और ये थोड़ा वाइट कलर के हैं और बीच में थोड़ा येलोइश थोड़ा टाइप का लगता है। आ, और ये और एक है, लेकिन इसमें फूल अब खिले नहीं हैं और इसमें भी फूल खिले नहीं, लेकिन सभी प्लांट में मेरे फूल खिल रहा है। और कुछ में बर्ड्स भी बहुत सारे हैं और कुछ प्लांट में फूल खिले हैं। इसमें भी देखिए कितने ज़्यादा बर्ड्स हैं। और सारे मेरे गुलाब प्लांट की कंडीशन बहुत ही अच्छा है, बहुत ही हेल्दी सा ग्रोथ क्या है। देखिए, मैं गर्मी के टाइम और रेनी सीज़न में बहुत ही केयर करके रखती हूँ ताकि विंटर में मैं अच्छे से इसमें से फ्लावर मुझे मिले। और हर एक प्लांट में एक ही फ्लावर मुझे अगर मुझसे मुझे मिलता है तो भी मैं खुश हो जाती हूँ। और मेरे ना दो प्लांट, ये देखिए, ये जो है ना, ये मिनी वैरायटी के, मतलब छोटे छोटे फूल आते हैं इसमें, और ये ग्रीन कलर के, ये दोनों प्लांट मेरा बिल्कुल ख़राब होने लगा था। तो फिर से मेरा प्लांट ठीक से सर्वाइव कर गया है, तो यहाँ से मुझे कट कट कर देना है। ये देखिए, तो इसको मैं कट कट कर दूँगी वीडियो बनाने के बाद। और ये देसी वैरायटी के हैं। और बुगनवेलिया के भी जो भी मेरे प्लांट्स है सभी में बहुत ही सुंदर से फूल खिले हैं। और ये देखिए, मेरे बुगनवेलिया के प्लांट भी मेरे पास बहुत सारे हैं और अलग-अलग टाइप के भी है, आप देख सकते हैं। देखिए, बहुत ही प्यारे प्यारे कलर के होते हैं। बुगनवेलिया के बहुत सारे वैरायटीज़ पाए जाते हैं। तो मेरे पास दस ग्यारह टाइप के हैं। तो देखिए, मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी ये बुगनवेलिया के प्लांट के ऊपर। हर एक प्लांट की अलग-अलग जो वैरायटी है, नाम भी क्या है, मैं वो दूसरे वीडियो में मैं शेयर करूंगी आपके साथ। तो ये देखिए, और वहाँ पर भी जो मेरे हमेशा मैं आपको Terrace garden में जब भी दिखाती हूँ, ये सभी सभी प्लांट को मैं दिखाती हूँ। तो यहाँ पर पर्पल हार्ट है, रियो प्लांट है और गिफ्ट प्लांट है। देखिए, और पैराफिट के ऊपर मैंने इस तरह से रखा है। और विंटर के कोई भी प्लांट मैंने इस बार Terrace garden में रखा नहीं है। मेरे जो ये नीचे फ्रॉन गार्डन है, थोड़ा सा दिखाती हूँ, वो देखिए नीचे जो छोटे छोटे पॉट है इसमें मैंने रखा है। तो मैंने फ्रॉन गार्डन में ही ये सब रखा है, Terrace garden में रखा नहीं है।
और वहाँ पे भी बॉटल कंटेनर में मेरे कुछ प्लांट है। और पैराफिट के ऊपर मैं प्लांट रखती हूँ, कभी भी गिरा नहीं है। और आंधी तूफ़ान के टाइम में नीचे रखती हूँ और बड़े बड़े प्लांटर को बिल्कुल भी वहाँ पे नहीं रखती हूँ, ठीक है। और यहाँ पर कलेंचो प्लांट है, देखिए ये देसी वैरायटी के है जो लाल गुच्छों में खिलता है। और सभी में देखिए हर एक ब्रांच में बर्ड्स आ गए हैं। और बहुत प्यारे कलर के हैं, रेड कलर के गुच्छों में खिलता है तो बहुत ही सुंदर लगता है। तो ये दोनों प्लांट को मैंने टेरेस के ऊपर ऊपर ही रखा है। विंटर के टाइम धूप चाहिए अच्छे से। और यहाँ पे देखिए मेरे जेट प्लांट जो मैं और एक मयूर का शेप दिया था, ये और एक बुगनविलिया के प्लांट है, लेकिन इसमें फूल खिले नहीं हैं। मुझे ये जो यूफोरबिया मिली के प्लांट है ना फ्रेंड, मुझे बहुत पसंद है क्योंकि बहुत ही ये लो मेंटेनेंस प्लांट है, ज़्यादा केयर की, ज़्यादा पानी खाद की ज़रूरत है नहीं, और ऊपर से इसमें से ना बहुत सारे फूल भी मिलता है, तो इसीलिए मुझे यूफोरबिया मिली के प्लांट बहुत पसंद है। और ये और एक वैरायटी के हैं, ये भी बुगनविलिया के प्लांट है। अब इसमें कौन से कलर के फूल आते हैं ये मुझे नहीं पता है, ये मुझे गिफ्ट में मिला था। देखते हैं कौन से कलर के आ, मतलब आएगा फूल। और ये मेरे एडेनियम के प्लांट है, देखिए इसमें एक सीड पॉट भी है। ये और एक यूफोरबिया मिली के प्लांट है, देखिए कितने सारे फूल है इसमें। जब एक बार फूल खिलता है बहुत टाइम तक प्लांट पे लगे रहते हैं और बहुत सुंदर लगता है, तो मुझे इसीलिए ये प्लांट बहुत पसंद है। और यहाँ पर जो मेरा पहला टोपियारी है जो मैं बनाई थी, देखिए ये मयूर का शेप दिया था, तो यहाँ पे रखा है। और भी कुछ मैंने जो टोपियारी बनाई मैं दिखाऊंगी आपको। मेरा जो क्रिसमस ट्री के क्रिसमस ट्री के प्लांट है ये मुझे बहुत पसंद है क्योंकि देखिए कितने ज़्यादा इसका मतलब बहुत ही हेल्दी सा ग्रोथ किया है, कितने ज़्यादा इसमें लीव्स हैं। और मेरे जो नींबू के प्लांट हैं, जब भी दिखाती हूँ आपको इसमें हमेशा नींबू आपको दिखाई देता है, तो अभी भी बहुत सारे इसमें लगे हुए हैं देखिए। और जब चाहिए होता है मुझे, मैं यहाँ से ले लेती हूँ, मेरी बेटी को बहुत पसंद है। ये डोंकी ईयर के प्लांट है, देखिए कलंचो की एक वैरायटी। और इसमें जब फूल आते हैं ना, गुच्छ में खिलता है, दो तीन महीना तक एक बार खिलने के बाद रह जाता है, बहुत प्यारे लगते हैं ये। और इस प्लांट के ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो अपलोड किया था जब फूल खिला था, बहुत प्यारे फूल लगते हैं। और यहाँ पे जो भी मेरे बड़े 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 प्लांट है, और चिली के प्लांट जो मैंने कहा था कि मैं हटा दूंगी, तो इसको मैंने अभी भी रखा है क्योंकि काफ़ी चिली इसमें से मुझे मिल रहा है, इसीलिए मैंने रखा है। और इस पॉट में भी चिली के प्लांट था, उसको मैंने हटा दिया है। और ये देखिए ये फुटबॉल लिली के प्लांट है, और इसी पॉट में कुछ मैं जेट प्लांट के कटिंग्स लगाई थी, बहुत ही अच्छे से ग्रोथ किया है, बहुत ही इजी ग्रोइंग प्लांट है।
और ये देखिए पर्सिलिन के प्लांट, इसमें येलो कलर के फूल खिले हैं। तो इसको मैंने ऐसे छोड़ दिया था कि इसको नहीं हटाऊँगी, देखते हैं विंटर में कब तक मतलब विंटर के टाइम फूल खिलता है। तो खिल रहा है, रोज़ इसमें से खिल रहा है। मेरे ड्रैगन फ्रूट है। और गर्मी के टाइम फ्रेंड्स मेरे जो रजनीगंधा के प्लांट है, ये ट्यूबरोज के प्लांट, इसमें से ना फूल मुझे मिला नहीं था। तो मैं, मुझे बहुत ही बुरा लगा था कि इस बार मुझे गर्मी के टाइम इस प्लांट से फूल मिला नहीं है, लेकिन देखिए विंटर के टाइम मुझे मिला है इस प्लांट से फूल। तो एक ही स्टॉक निकले हैं, फिर भी अच्छा लग रहा है मुझे। तो मैंने सोचा कि आपके साथ में मैं शेयर करूँ। तो terrace garden में जो भी प्लांट है मैं आपके साथ कभी कभी मतलब बीच बीच में शेयर करती हूँ। जेट प्लांट मेरे पास बहुत सारे हो गए हैं और यहाँ पर बॉटल कंटेनर में बीच में जो प्लांट है उसमें जेट प्लांट है, बाकी सारे जो साइड में है वो सब में टेंगल हट के प्लांट है। और मैंने जो बहुत मतलब लंबा हो गया था इसके ब्रांच नीचे की तरफ ट्रेल करता है तो सूखने लगा था, इसलिए मैंने कट कर दिया है। और आज फिफ्थ December है हमारे यहाँ तो वेस्ट बंगाल में देखिए क्लाउडी वेदर है। और ये जो मैं वीडियो बना रही हूँ तो ये three thirty P M time हुआ है और धूप तो बिल्कुल भी नहीं है, नहीं निकले हैं दो दिन से। और यहाँ पर मेरी जो जेट की टोपियरी मैं बनाई थी हार्ट शेप है, एक सामने से जो बर्ड है ना, देखिए, देख देखकर लगता है कि वो दोनों उसका जो पंख है फैला के बैठा हुआ है, बहुत ही प्यारे लगते हैं, मैं बनाई थी। और दो और जो बॉन्साई है मैं नीचे फ्रंट गार्डन में रखा है जेट प्लांट को। और यहाँ पर देखिए ये है पोर्चुलाका के प्लांट, ऐसे मैंने एक पॉट में इसको छोड़ दिया है बड़ा सा एक टब में। और इसमें मतलब थोड़ा बचाने के लिए, इसको बचाए रखने के लिए बीच बीच में मैं कभी कभी पानी देती हूँ। फिर से जब इसका टाइम आएगा यहाँ से लेके मैं फिर से कटिंग से ग्रो कर सकती हूँ। आठ नौ कलर के एक साथ में मैंने लगाया था। और ये जो मेरे प्लांट है ना देखिए, मुझे बहुत इंतज़ार के बाद मुझे इतने सुंदर से इसमें से लीव्स निकले हैं। एक बार निकले थे तो कुछ कीड़े लग गए थे एक अलग टाइप के। आ, मैंने उसे बचाने की कोशिश किया था लिप्स को, फिर खा गया था, फिर मतलब ख़राब हो गया था, फिर फिर से ये निकले हैं। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आ, ये थोड़ा स्लो ग्रोथ करता है बहुत ही, मतलब ये जो प्लांट अभी अभी दिखा है, नाम नहीं याद आ रहा है मुझे अब। और ये है मेरी हाँ, terrace garden. तो बोगनवेलिया के प्लांट को देखकर तो मुझे बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स, मन बिल्कुल खुश हो जाता है। और वीडियो में पता नहीं कैसा लग रहा है, लेकिन सामने से ना और भी सुंदर लगता है। तो ठीक है, नींबू प्लांट के साथ मैं वीडियो को एंड करती हूँ। तो फिर से मेरा ये गार्डन किसी एक के एक भी प्लांट को अगर अच्छा लगा फ्रेंड्स तो लाइक करना। Okay friends, bye.